बच्चों, पिछली कक्षा में अपने पार्ट दर्स पड़ा था कि रेशों से कपड़े कैसे बनते हैं तो मेरे आपको सूती वस्त्रों के बारे में जानकारी जी थी अब जिन सूत का जो मतलब पोधा होता है, वो छोटा होता है इन फोधों का फूल रूई की गेन की तरह होता है, और यह जो है इससे क्या-क्या चीज बनती है और यह लंबे समय तक बालू नुमर एशों की बीजों को अपने अंदर समाईत करता रेता है तो आपको अभी बता दू कि कपास के वयस्क फूल जिने हम लीट केते हैं, उन में से बीजों का अलग करने की मशीन को क्या करते है उसका अविशकार जो है सत्रासो तर्राणों में हुआ था अब आजाएगा बच्चों की कपास के फूलों से जो बीजों को निकालने की मशीन उसका अविशकार कब हुआ था तो उसका अविशकार एली पेटनी ने सत्रासो तर्राणों में किया था अब आजाएगा हेंप हेंप का पोधा जो अब रेश देता है अपनको वह है कि इसकी उचाई कितनी होती है कम से कम इसकी उचाई कम से कम जो जो चो सट की है जो सब मेटर होती है यह जो है पोधो का मूख्य पना खोकला होता है जबकि इसकी छाल का अниरूनी हिश्बा होता है इसका रे सा बहुत मजबूत होता है त्था त्था जिसे आसानी से छीला जा सकता है और पटूओं के रेशो तृस के नurn भाग बस्त्र बनाने में काम आते ह इसके अलावा पटूों का रेशों से कहीं और भी उपयोग होते हैं इसके बीच में तने इसके वीजों से तेल भी निकलता है जबकि इनके वीजों को अलग-अलग प्रकार के रसायों में मिलाकर चरस, गांजा और वो सारी महादग पधार बनाया जाते हैं किस से हैंट के पोदे से अब है जूट का रेशा जूट की रेशे एक छालदार छोटे किन्तु मजबूत पेड़ पोदे होते हैं और पोदों से निकलते हैं इस पोदों की उच्छा यदिक्तम चार मिटर तक होती है इस रेशे का सबसे बड़ा नुपसान यह है कि यह काफी फृदूरा होता है कि प्रषन आ जाएगा इसमें कि यह कितने मिटर याद रख लिजिए कि जूट का रेशा 4 मिटτεर तक उच्चा होता है, और ये फूर्दूरा होता है, तो जब जूट का पोधा वैस्तु हो चाता है, तब खेतों से काट कर बंडल बना कर रख लिया जाता है, तो पलिचा अने पानी में भिगोया जाता है, और भिगोने के बार जिससे कि इसके रे सब्सक्राइब नोगरेन के सब्सक्राएं जूट के रेशे से ताड के थेले वरिकालिनग़िचह रस्तिया काजर्च बनाने के काम Sindama के समान हूआ जूट समीं परियार्द के मित्रें यह प्रहन को घर नहीं करते हैं रेशय आशाणी से घर्ण उर्स अधारी को खराब नहीं करते हैं तो बच्छों में आपको मतलब है तो रेशो का उप्योग प्यूह से फ्लेख क्या है इसका उप्योग मुख्य रूप से इनके रेशे निकालने के लिए उगाया जाता है जब इसका पोधा वयस को हो जाता है तब इसको पानी में गलने के लिए छोड़ दिया जाता है गले हुए पोधों में से रेशा आसानी से अलग हो जाता है जिसको निकाल कर वस्त्र बनाने के उपयोग में लिया जाता है तो वच्चों आपको मैंने बताया कि फ्लेक्स और हैंप और जूट और कपास इन पोधों के बारे में बताया कि इन पोधों से हमें वस्तर प्राप्त होते हैं अब आपको मैं बताऊंगी कि किन किन पशुओं के बारे में जो हैं आपको रेशे प्राप्त होते हैं तो मैं ये अगले पार्ट में बताऊंगी इस पार्ट को मैं यही खतम करती हूँ